हाय फ्रेंड्स, आज की टेक्निक हम यस Switch WORD के साथ करने वाले हैं, अपनी अपनी WISHES को मैनिफेस्ट करने के लिए। Switch वर्ड्स हमारी intentions को बहुत अच्छे से यूनिवर्स में वाइब्रेट कर पाते हैं। ठीक है, कुछ ऐसे इंग्लिश के वर्ड्स होते हैं जिनको बार बार अगर हम रिपीट करते हैं अपनी इंटेंशन के साथ तो एक्चुअल में आप वो वाइब्रेट कर पाते हो यूनिवर्स में जो आपको चाहिए। ठीक है, इसलिए Switch वर्ड्स help करते हैं। ओके, बेसिकली आपके सबकॉन्शियस को रीप्रोग्राम करते हैं ये। ठीक है, जो बार बार एक्स्ट्रा थॉट आती है, डर, डाउट, डेस्परेशन चल रहा होता है, उन सब के आने जाने के बावजूद भी जो एग्जैक्ट थॉट है, जो एग्जैक्ट हमारी WISH है, उसको हमारे सबकॉन्शियस में डालती है। हमारे लिए बहुत हेल्पफुल है। आज जिस Switch WORD की बात करने जा रही हूँ उसको यूज़ करने का तरीका थोड़ा डिफरेंट लेंगे। Switch WORD आप लोग जानते होंगे, ओके, और इस Switch WORD को बहुत बार हमने एनर्जी सर्कल में या अपनी Scripting में यूज़ किया हुआ है, बहुत से लोगों ने WISHES भी मैनिफेस्ट किए हैं। सो ये Switch WORD है अगेन golden sunrise, राइट। इस Switch WORD को यूज़ कैसे करोगे, एंड uh, अगर आप इसको यूज़ करने में लग रहे हैं पर्टिकुलर WISHES के लिए, एक दो मल्टीपल जैसे भी, ओके, आप उसके हिसाब से आप करोगे, मैं बता दूंगी अभी आगे वीडियो में कि किस तरह से करना है। पर ये आप मेंटेन करेंगे 21 डेज एंड कोशिश ये कीजिए कि सूर्य की जो पहली किरण निकलती है, मतलब जिस समय सूर्य सुबह सुबह निकलता है, सिंपल सी कहने की बात है, ओके, मतलब आ, कम से कम भी तो मैं लगा लूँ आपको 7 से 8 बजे के पहले, उस टाइम तक आप अपनी अगर ये रेमेडी कर लेते हैं अच्छी बात है। ओके, आपने करना क्या है, प्लेन पेपर लेंगे, प्लेन पेपर पे एक सर्कल बनाएंगे आप, राइट। अगर आपके पास ट्रांसपेरेंट शीट्स अवेलेबल है उस पे आप कर सकते हैं, नहीं तो प्लेन पेपर पे भी, plain white paper, line sheets नहीं, बिल्कुल प्लेन वाइट पेपर, उस पे बड़ा सा सर्कल ड्रॉ करेंगे और उस सर्कल के अंदर आप golden sunrise पहले लिखोगे और उसके नीचे अपने WISH लिखोगे आप। एक सर्कल में एक ही WISH आएगी। अब सवाल यह है कि हमारे पास MULTIPLE WISHES है तो कैसे करें? फिर आप अलग-अलग पेपर लीजिए और हर पेपर पे हर सर्कल में आपकी डिफरेंट डिफरेंट WISHES आप मेंशन कर सकते हो। करना क्या है इसका, सुबह मैंने बोला है आपको जितना जो सबसे पहली वाली किरण अगर आप लेते हो वो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। तो 8 बजे से पहले पहले अगर कर लेते हो तो अच्छा है, नहीं तो थोड़ा अगर डिले होता है तो वो आप मैनेज करो, राइट। आपने करना क्या है, ये पेपर लेना है और इस पेपर के थ्रू आपको सूर्य को देखना है। sun को हम डायरेक्टली तो देख नहीं सकते, आप इस पेपर को अपनी आंखों के सामने रखोगे और फिर सूर्य को देखोगे। जब सूर्य की रोशनी इसमें से छन के आएगी तो पेपर एक्चुअल में ट्रांसपेरेंट लगेगा आपको, ओके, और आपको वो चीज़ें नज़र आएंगी, सूरज की रोशनी बिल्कुल हल्की सी नज़र आएगी। फ़िल्टर लगा लिया आपने। अब आपको क्या करना है, उस थोड़े से क्षण में आपने ये जो लिखा है इसको आप रिपीट कर सकते हो सूर्य की किरण के साथ जो छन के आ रही है पेपर में से। Golden sunrise और अपनी WISH प्रेजेंट टेंस में बोलिए।
ओके, और ऐसा विजुअलाइज करो कि सूर्य की रोशनी के साथ ये विश आपकी लाइफ में एंटर हो रहा है, आपके अंदर आ रहा है। इस तरह की विजुअलाइजेशन आप क्रिएट करोगे। ओके, जब आपने पहला पेपर कर लिया, पहली WISH हो गई, आप उस पेपर को हटा दें, दूसरा, दूसरी WISH के लिए जो दूसरा पेपर रखा है आपने उसको अगेन आप सामने रखेंगे सूर्य की तरफ, अपनी आंखों के सामने रखोगे, सूर्य फिल्टर हो जाएगा। उसकी रोशनी जब छनने लगे तो फिर आप सेम चीज़, सेम अफर्मेशन को आप रिपीट करो, कम से कम तीन बार रिपीट करो हर अफर्मेशन को golden sunrise के साथ। और फील करना है, विजुअलाइज करना है कि ये सूर्य की रोशनी के साथ मेरी लाइफ में एंटर हो रहा है। ओके, एनर्जी ठीक सामने आपके है, sun की एनर्जी बिल्कुल सामने साक्षात है, ठीक है। और सूर्य देवता एक ऐसे देवता हैं जो सच में हम साक्षात दर्शन करते हैं जिनके रोज़ाना मॉर्निंग में, राइट, हर पल आप देख सकते हो उनको। तो बस उनको आपको सामने वो डिवाइन एनर्जी है, आप उनको देख रहे हो और अपने WISHES को आप अपने अंदर ले रहे हो। कितना डिवाइन टाइम होगा वो जब आप इस तरह का कुछ विजुअलाइजेशन क्रिएट करोगे। ये काफ़ी पावरफुल होगा एंड आपके सबकॉन्शियस को तुरंत रीप्रोग्राम करेगा, आप लोगों को हेल्प भी करेगा WISHES मैनिफेस्ट करने में। जो लोग हेल्थ के लिए करना चाहते हैं उनके लिए तो सुपर्ब है ये रेमेडी। ओके, आप लोग तो सर्कल के अंदर इसी तरह से golden sunrise बड़ा बड़ा लिखें, उसके बाद अपनी हेल्थ के लिए पॉजिटिव अफर्मेशन लिखें, मैं हेल्दी हूँ, मेरे हार्मोन सारे बैलेंस्ड हैं, मेरे बॉडी पार्ट्स सारे अच्छे से फंक्शन कर रहे हैं, ओके, मैं बहुत स्ट्रांग हूँ, हैप्पी हूँ, ब्लेस्ड हूँ, इस तरह का लिख करके सर्कल के अंदर, और सर्कल के अंदर ही रहेगा सब कुछ। कौन से कलर से लिखेंगे? रेड कलर, ओके। और फिर आप सूर्य की रोशनी के थ्रू इसको देखो, वो जो पहली किरण हम absorb करेंगे वो वैसे भी आपकी बॉडी के लिए एक तरह से बूस्टर होगा। और अफर्मेशन के साथ, एक थॉट के साथ अगर आप उस एनर्जी को ले रहे हो, ठीक है, आप थैंक यू बोलना sun को, थैंक यू यूनिवर्स बोलना, थैंक यू sun को बोलना, ग्रैटिट्यूड शो करना, ओके, ताकि पूरी की पूरी ब्लेसिंग आप absorb कर पाओ। और फिर आप ये एक्टिविटी करना। यही पेपर्स क्या हम डेली 21 डेज यूज़ कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। आप ये अपने सारे पेपर्स सेव करके रख लो। आ, मान लो 21 डेज में और भी आपके कुछ नए WISHES आ गए, उनको ऐड कर सकते हैं हम, बिल्कुल कर सकते हो, ओके। बट जिन जिन WISHES को जिस दिन से ऐड करोगे उसको अगेन 21 डेज कैरी करोगे, तो ये ध्यान रखोगे आप। 21 डेज के बाद इन पेपर्स का क्या करना है, इनको आप जला के डिस्पोज कर दोगे, ठीक है। सुबह सुबह के टाइम पे ही इनको जलाओ और यूनिवर्स में एकदम डिस्पोज करो, सरेंडर करो, रिलैक्स करो, ओके। रिसीविंग मोड में आओ। रिसीविंग मोड में आने के लिए क्या करना होता है? सेल्फ लव रेज करो, हैप्पी रहो, खुश रहो, कोई डेस्परेशन नहीं, कोई एंग्जाइटी नहीं, कुछ नहीं, राइट। अपने लेवल को उस, अ, इतना रेज करो कि यस आप रिसीविंग मोड में आ चुके हो।
ओके, सो ये छोटी सी रेमेडी आपने करनी है golden sunrise के साथ। इस तरह से पेपर को यूज़ करना है। मैंने क्लियर कर दिया है, पीरियड्स का कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, आ, कैसे डिस्पोज करना है सब कुछ क्लियर है। ऑल राइट, आप चाहो तो अगर 21 डेज आप golden sunrise के साथ ये एक्टिविटी कर रहे हो तो Switch WORD भी आपका golden sunrise ही है। आप सारे दिन golden sunrise चैंट कर सकते हो। अपनी Scripting जो भी करोगे, अफर्मेशंस जहाँ पे लिख रहे हो, चाहो तो golden sunrise word प्रीफिक्स करके अपने अफर्मेशंस लिखिए आप। ओके, एक WISH हो अनेक WISH हो, हर एक के लिए। और golden sunrise golden sunrise ही बोलना शुरू करो, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। आराम से आप अपनी WISHES मैनिफेस्ट कर सकते हो, कभी भी कर सकते हो, किसी भी दिन से शुरू कर सकते हो। सूर्य रोज़ाना निकलता है, ठीक है, तो किसी भी दिन से स्टार्ट कर सकते हो अपनी अपनी WISHES के लिए, राइट। अच्छा, यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें अभी शेयर करने वाली हूँ डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग। 1 से लेके 9 तक के नंबर्स काउंट करेंगे हम। लाइक जैसे कि नंबर 1, तो जिनका भी डेट ऑफ बर्थ है और उसको सम करने के बाद, डिजिट्स को सम करने के बाद नंबर 1 आता है। जैसे कि आ, पहले तो एक नंबर हो ही, इसके बाद सपोज मान लो नंबर किसी का 28 को हो रहा है, उसको भी अगर आप सम अप करते हो तो फिर 1 होता है। इसी तरह से नंबर 1 वालों के लिए बता रही हूँ, नंबर 1 वाले लोग जो भी हैं वो सब क्या कर सकते हैं, क्योंकि sun की एनर्जी है उनको मिलती हुई, तो कोशिश ये कीजिए कि रोज़ाना सूर्य उदय से पहले उठना शुरू करें। आपकी लाइफ में आपको काफ़ी ज़्यादा ब्लेसिंग्स मिलेंगी। एंड येस, सूर्य नमस्कार आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, सूर्य को जल देना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नंबर 2 वाले जिनके भी डेट ऑफ बर्थ को सम अप करो, मतलब जिस दिन आप पैदा हुए हैं उसके जो भी डिजिट्स हैं, जो दो, दो तारीख को पैदा हुए हैं उनके लिए अच्छा है, जो 11 तारीख को पैदा हुए हैं 1 प्लस 1 ऐड करोगे 2 हो जाएगा। इसी तरह से आप अपने डेट ऑफ बर्थ को आ, निकाल सकते हो कि आप 2 नंबर अगर आ रहा है तो। तो जिनका भी 2 नंबर आता है, मून, नाउ मून की एनर्जी अगर आपको मिल रही है, ज़रूरत है आपको शिव जी की प्रार्थना करने की। शंकर भगवान को अपने प्रेयर्स में रखिए, चंद्रमा उन्हीं के जटाओं में, उन्हीं के सर पे विराजमान है, ठीक है, तो उनसे प्रार्थना करना तो बनता है आपका, ठीक है। नंबर थ्री, नंबर थ्री वाले लोग क्या कर सकते हैं? नंबर 3 वाले लोगों को बहुत इंपॉर्टेंट है कि अपने पेरेंट्स की ब्लेसिंग लें, ठीक है। कोशिश कीजिए कि रोज़ाना उनके पैर छू करके आप उनसे अगर ब्लेसिंग्स ले पाओ तो बहुत हेल्प मिलेगी आपको। अगर इन केस आप अपने पेरेंट्स के साथ नहीं रहते हो तो उनके फ़ोटो, उनके पिक्चर में देख करके उनका आशीर्वाद ज़रूर लो, एटलीस्ट एक बार उनको याद ज़रूर करो, ठीक है। इतना आपके लिए, और बड़े बुज़ुर्गों का आशीर्वाद आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। नंबर फोर, नंबर फोर वाले लोग जिनके भी बर्थडेज को आप सम अप करोगे, लाइक 22 है कोई, तो उसको अगर 2 प्लस 2 करोगे 4 हो जाएगा, या जो 4 तारीख को जन्म है वो भी, और भी डिजिट्स आप लोग आगे ऐड कर सकते हैं। नंबर 4 वाले लोगों के लिए क्या है, आप लोगों के लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि आप बर्ड्स को फीड कराएं, चिड़िया या जितनी भी पक्षी होते हैं उनके लिए कुछ दाने रखें बाहर, ठीक है। आप बालकनी में, टेरेस पे, घर से बाहर कहीं पे भी उनके लिए दाने छोड़े आप। वो जो बर्ड स्पिरिट है उससे आपको हेल्प मिल सकती है। तो आप हॉक का चैंट, हॉक स्पिरिट से कनेक्ट हो सकते हैं, उसका चैंट आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा। फोर के बाद आता है नंबर फाइव। नंबर फाइव वाले लोगों को Meditation डेली करना चाहिए। ओके, सो कोई भी एक Meditation आप डेली करिए, अगर नहीं भी टाइम है तो एटलीस्ट दो मिनट पाँच मिनट बैठ के लंबी गहरी सांस लो, रिलीज़ करो, मेडिटेट करो। Meditation सबसे इम्पॉर्टेंट है आपके लिए। नंबर सिक्स वाले लोगों को अपनी हर चीज़ बहुत नीट एंड क्लीन रखनी चाहिए, खुद को साफ़ सुथरा रखना चाहिए, सेल्फ लव में रहना चाहिए, एक अच्छा फ्रेगरेंस हमेशा अपने पास रखना चाहिए। ओके, मतलब परफ्यूम। ऑल राइट, नंबर सेवन पे आते हैं। नंबर सेवन वाले लोगों को ज़रूरी है आ, कुछ डॉग्स हो गए या फिर और भी जानवर हो गए, उनको आप जैसे आ, गाय हो गई, ठीक है, इन सबको आप फीड करा सकते हो, ठीक है। कुछ भी आप इनको खिला सकते हो, बिस्किट्स हो गए वो डॉग को दे सकते हो, रोटी आप गाय को दे सकते हो, इस अपने नियम में रखें, रोज़ाना कर सकते हैं, ऐसा कोई स्पेसिफिक डे नहीं होता, ठीक है।
ज़रूर इस तरह से
इन सबको भूख रोज़ ही लगती है ना, तो आप इनको दे सकते हो। ये जितने भी स्पिरिट्स हैं, एनिमल स्पिरिट, ये आपको हेल्प करेंगे। इनके थ्रू एक पॉजिटिव वाइब आप लोगों की लाइफ में आएगी जो आपको हेल्प करेगी अगर आप इनको सर्व करते हो तो, ठीक है, आप इनको खिलाते हो तो। नंबर सेवन हो गया। नंबर एट वालों के लिए ज़रूरी है कि वो कुछ ना कुछ डोनेशंस हमेशा करते रहें, ठीक है। आपको अगर सैलरी मिल रही है तो उसमें से कुछ अमाउंट आप डोनेट करें, मंदिर में डालें, कहीं भी नीडी को दान दे, आई मीन कुछ भी डोनेट करें, पंडितों को दक्षिणा दे, ये सारी चीज़ें आपको हेल्प करेंगी लाइफ में।
दक्षिणा दे।
ओके, नंबर एट के बाद आता है लास्ट नंबर नाइन। नंबर नाइन वाले लोगों को ध्यान से सुनिए, पानी, पानी अमृत है आपके लिए। पानी अफर्म करके पियो, आपके लिए सबसे बड़ी रेमेडी, टेक्निक, सब कुछ पानी है। पानी में अपनी WISHES बोल करके पिए, पानी जितना ज़्यादा पिए उतना अच्छा है। ओके, सो ये छोटी सी चीज़ थी जो आप लोगों को बतानी ज़रूरी थी। इनमें से कुछ कुछ चीज़ें आप लोग अपने ध्यान में लेके आइए, लाइफ में डालना शुरू करो, धीरे धीरे चेंजेस होंगे एंड पॉजिटिविटी आपको नज़र आएगी, ठीक है। एंड यस, ये जो मैंने आपको sun, golden sunrise की रेमेडी दी है, टेक्निक दिया है, ये काफ़ी हेल्पफुल है, बहुत सिंपल सा है, ज़रूर करें। So that's all, thank you so much and God bless you all.